नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का rankers GK यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम UP Current Affairs का थर्ड पार्ट कवर करने वाले हैं और आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं, हमने यूपी करंट व यूपी जीके के ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट लॉन्च कर दिए हैं तथा उनकी एक अलग प्लेलिस्ट भी बना दी है। जो भी स्टूडेंट यूपी जीके या UP Current Affairs की तैयारी अपने प्रैक्टिस सेट के द्वारा करना चाहता है, वो इन प्रैक्टिस सेट्स के माध्यम से अपनी तैयारी को और तेज धार दे सकता है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है, चाहे आपका एग्जाम यूपीएसआई का हो या फिर यूपी कांस्टेबल का हो या फिर यूपी का कोई भी अन्य एग्जाम हो, आपके एग्जाम में यूपी जीके व UP Current Affairs का काफ़ी अच्छा खासा महत्वपूर्ण रोल रहता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के आज की अपनी क्लास को। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने दिया गया है, देश का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र किस राज्य में बनाया जाएगा? तो मेरे दोस्त, देश का जो पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र है ना, वो आपका उत्तर प्रदेश राज्य के अंदर बनाया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब आपको इस पहले उत्कृष्टता केंद्र के बारे में कुछ अन्य महत्वपूर्ण जानकारी भी बता देता हूँ। दोस्तों, ये जो दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र होता है, इसे ही आप दूरसंचार सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के नाम से भी जानते हैं। और अगर बात करूं उत्तर प्रदेश के किस जनपद में इसकी स्थापना की गई है, तो योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा सहारनपुर जनपद के अंदर देश के पहले टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के निर्माण को हरी झंडी दे दी गई है। तो ये फैक्ट आपके लिए very very most important fact हो जाता है, इस फैक्ट को आप नोट करके चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काशी तमिल संगमम के दूसरे चरण में शामिल होने वाले सात समूहों में से छात्रों के समूह को किस विशेष नाम से संबोधित किया गया है? तो काशी तमिल संगमम के दूसरे संस्करण के अंदर जो सात समूह बनाए गए हैं, जिनमें से छात्रों का जो समूह है, उस छात्रों के समूह को किस विशेष नाम से जो है वो पुकारा गया है या संबोधित किया गया है, आपको ये बताना है। तो छात्रों के समूह को गंगा नाम दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब वे सात समूह कौन से हैं वे भी एक बार आपको यहीं पर बता देता हूं, क्योंकि एक नंबर में आपसे क्वेश्चन किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, छात्रों के समूह को इसमें गंगा कहा गया, शिक्षकों के समूह को इसमें यमुना कहा गया, पेशेवरों के समूह को इसमें गोदावरी कहा गया, आध्यात्मिक लोगों के समूह को इसमें सरस्वती कहा गया, किसानों और कारीगरों के समूह को इसमें नर्मदा कहा गया, लेखकों के समूह को इसमें सिंधु नाम दिया गया और व्यापारियों और व्यावसायिकों के समूह को इसमें कावेरी नदी का नाम दिया गया है। इन सात समूहों का नाम भारत की सात पवित्र नदियों के नाम पर रखा गया है। यही वे सात समूह हैं जो काशी तमिल संगमम के दूसरे चरण में शामिल किए गए हैं। तो very very most important question है, एक एक चीज को अपनी कॉपी में साथ के साथ नोट करके चलना। नेक्स्ट क्वेश्चन, खबरों में रहा रामगढ़ ताल उत्तर प्रदेश के किस जनपद से संबंधित है? तो रामगढ़ ताल जो है ये उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जनपद से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्रोन प्रचालन सुरक्षा नीति 2023 को किस राज्य ने मंजूरी दे दी है? तो मेरे दोस्त, ये जो ड्रोन प्रचालन सुरक्षा नीति है, इस सुरक्षा नीति को हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा ही मंजूरी दे दी गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में एक ब्रिटिश कंपनी द्वारा रक्षा क्षेत्र में पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या नामक जनपद में एक ब्रिटिश कंपनी के द्वारा रक्षा क्षेत्र में पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाना है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब अयोध्या में निवेश करने वाली ये ब्रिटिश कंपनी कौन सी है, इसका नाम क्या है, वो भी आपको एक बार बता देता हूँ। ब्रिटेन की बड़ी कंपनी है जिसका नाम है ट्राफलगर स्क्वायर कैपिटल। यही कंपनी उत्तर प्रदेश में डिफेंस विनिर्माण की इकाइयां को लगाएगी। इसके लिए कंपनी ने कुल मिलाकर पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश करने का फैसला किया है और यह निवेश आपका अयोध्या जनपद के अंदर किया जाना है। तो अयोध्या में जैसे कि आप सभी ने देखा होगा, हाल ही में श्री राम मंदिर का भी निर्माण किया गया है और अयोध्या में ही इतने बड़ी अमाउंट का भी निवेश किया जाना है। तो इस कारण से अयोध्या आपके लिए हॉट लिस्ट में शामिल हो जाता है और वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट जनपद भी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म पोटेंशियल के लिए कैलाश सांखला पुरस्कार मिलेगा? तो हाल ही में उत्तर प्रदेश के पीलीभीत टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म पोटेंशियल के लिए कैलाश सांखला पुरस्कार दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है। उत्तर प्रदेश के किस जिले का नमो घाट जल, थल और नभ से जुड़ने वाला पहला घाट बन गया है? तो यह घाट उत्तर प्रदेश के वाराणसी जनपद में स्थित हो जाता है। अर्थात उत्तर प्रदेश के वाराणसी जनपद का नमो घाट जो है वो जल, थल और नभ से जुड़ने वाला देश का पहला घाट बन चुका है। ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आप सभी के एग्जाम के लिए हो जाता है। दोस्तों आपको एक एक क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपको इन क्लासेस के अंदर देखने के लिए मिलेगा और इतना विश्वास जरूर आपको दिला सकता हूं कि UP Current Affairs के लिए आपको कहीं और भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने है। उत्तर प्रदेश के किस प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा नारकोंडम द्वीप के पास तेल और गैस की खोज की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है आईआईटी कानपुर के पास। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बात करूं नारकोंडम द्वीप की तो भारत का पूर्वतम द्वीप है जिसका नाम है नारकोंडम द्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश के पहले भेड़, ये भेड़ है भेद नहीं, भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण किया गया है? तो इसका लोकार्पण इटावा जिले के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलने से पहले आपको इन्हीं क्वेश्चंस का एक बार क्विक रिवीजन दोबारा से करा देता हूं, जिससे आपके सभी क्वेश्चन साथ के साथ यहीं पर याद होते चलेंगे। देखते हैं पहला क्वेश्चन, देश का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र किस राज्य में बनाया जाएगा? तो मैंने आपको अभी बताया पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र, जिसे आप टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के नाम से भी जानते हैं, यह उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में बनाया गया है। नेक्स्ट है, काशी तमिल संगमम के दूसरे चरण में शामिल होने वाले सात समूहों में से छात्रों के समूह को किस विशेष नाम से संबोधित किया गया है? तो छात्रों के समूह को गंगा नाम दिया गया है तथा इस काशी तमिल संगमम में सात समूह जो है वे बनाए गए हैं। सात समूह कौन से हैं वे मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिए हैं। नेक्स्ट है, खबरों में रहा रामगढ़ ताल उत्तर प्रदेश के किस जनपद से संबंधित है? तो यह गोरखपुर जनपद से संबंधित हो जाता है। नेक्स्ट है, ड्रोन प्रचालन सुरक्षा नीति 2023 को किस राज्य ने मंजूरी दी है? तो इसको हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा मंजूरी दे दी गई है।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में एक ब्रिटिश कंपनी के द्वारा रक्षा क्षेत्र में पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा? तो मैंने आपको अभी बताया था कि इंग्लैंड की एक ब्रिटिश कंपनी है जिसका नाम है ट्राफलगर स्क्वायर। कंपनी अयोध्या के अंदर पिछहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है। उत्तर प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म पोटेंशियल के लिए कैलाश सांखला पुरस्कार मिलेगा? तो इसके लिए पीलीभीत टाइगर रिजर्व को यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के किस जिले का नमो घाट जल, थल और नभ से जुड़ने वाला देश का पहला घाट बन गया है? तो मैंने आपको अभी अभी बताया था कि उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले का नमो घाट जो है वो जल, थल और नभ से जुड़ने वाला देश का पहला घाट बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा नारकोंडम द्वीप के पास तेल और गैस की खोज की गई है? तो इसकी खोज आईआईटी कानपुर के पास की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश के पहले भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण किया गया है? तो प्रदेश के पहले भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण इटावा जनपद के अंदर कर दिया गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। दोस्तों ये तरीका अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। इसके बाद मैं आगे की जितने भी क्लास लाऊंगा वो इसी तरीके के अनुसार लेकर आऊंगा। जैसे कि आपको 10-15 क्वेश्चन पहले मॉक के द्वारा करा दिए, फिर साथ के साथ उसी क्लास के अंदर उनका रिवीजन करा दिया, उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। जैसे कि चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। उत्तर प्रदेश पुलिस की 25वीं वार्षिक घुड़सवारी प्रतियोगिता में कौन सा मंडल चैंपियन बना है? तो 25वीं वार्षिक घुड़सवारी प्रतियोगिता के अंदर हाल ही में मुरादाबाद मंडल को चैंपियन बना दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को प्रथम श्रेणी का दर्जा दिया गया है? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ विश्वविद्यालय को हाल ही में प्रथम श्रेणी का दर्जा दे दिया गया है और यह दर्जा पाने वाला प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ का नया नाम रखने का प्रस्ताव क्या रखा गया है? तो अलीगढ़ का नया नाम बदलकर हरिगढ़ कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयागराज से हल्दिया जलमार्ग को किस नाम से जाना जाता है? तो प्रयागराज से लेकर हल्दिया तक जो जलमार्ग जाता है उसे राष्ट्रीय जलमार्ग एक के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में प्रदेश की विरासत को बढ़ावा देने के लिए संस्कृति उत्सव 2023 का आयोजन किया गया है? तो संस्कृति उत्सव 2023 का आयोजन उत्तर प्रदेश के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर उत्तर प्रदेश के किस शहर में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ नामक शहर में रन फॉर यूनिटी का आयोजन कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस शहर में जंगल सफारी को फिर से शुरू किया गया है? तो जंगल सफारी की शुरुआत कानपुर शहर के अंदर कर दी गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और यूपी जीके के अंदर मैंने आपको बताया था कि कानपुर को ही आप चमड़ा उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध नगर मानते हैं और कानपुर को ही आप साबुन उद्योग के लिए भी प्रसिद्ध नगर मानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे अधिक सोलर रेडिएशन पाया जाता है? तो सर्वाधिक सोलर रेडिएशन जो है वो झांसी जिले के अंदर पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा उत्सव 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले की लोकगीत टीम को राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है महोबा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश सरकार कहां पर पहला एडवांस पीडियाट्रिक सेंटर बनाएगी? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा हाल ही में यह फैसला लिया गया है कि लखनऊ के अंदर पहला एडवांस पीडियाट्रिक सेंटर बनाया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईआईटी लखनऊ और किस विश्वविद्यालय ने कथक पर शोध के लिए समझौता किया है? तो हाल ही में आईआईटी कानपुर के साथ भातखंडे संस्कृति विश्वविद्यालय ने कथक पर शोध करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर लिए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय IT मंत्री अश्विनी वैष्णव ने यूपी के किस शहर में डिक्सन टेक्नोलॉजी की नई फैक्ट्री का उद्घाटन किया है? तो अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा उत्तर प्रदेश के नोएडा में डिक्सन टेक्नोलॉजी की नई फैक्ट्री का उद्घाटन कर दिया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने 25 नवंबर को नो नॉन वेज दिवस घोषित कर दिया है? तो 25 नवंबर को प्रतिवर्ष नो नॉन वेज दिवस मनाया जाया करेगा। यह दिवस जो है वो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा घोषित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, Sify infinite spaces और जैक्सन लिमिटेड उत्तर प्रदेश में कहां पर डेटा सेंटर विकसित करेंगे? तो अर्थात उत्तर प्रदेश के किस जनपद में ये दोनों कंपनियां अपने डेटा सेंटर विकसित करने वाली हैं? तो उत्तर प्रदेश के नोएडा के अंदर ये दोनों ही कंपनियां अपने डेटा सेंटर को विकसित करेंगी। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की आनंद डेयरी ने पशुधन सुधार के लिए ब्राजीलियाई कंपनियों के साथ समझौता किया है? तो हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य की ही यह आनंद डेयरी है जिसने हाल ही में पशुधन सुधार के लिए ब्राजीलियाई कंपनियों के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर लिए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी जयंती पर उत्तर प्रदेश सरकार ने 77 प्रगतिशील किसानों को सम्मानित करने का फैसला किया है? तो हाल ही में चौधरी चरण सिंह जी की जयंती पर उत्तर प्रदेश सरकार ने 77 प्रगतिशील किसानों को सम्मानित करने का फैसला किया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्तों के घरों से दिए जलाने में मदद करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐप को लॉन्च किया है? तो हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने होली अयोध्या ऐप नामक ऐप को लॉन्च कर दिया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्पादन निगम एनटीपीसी उत्तर प्रदेश में कहां पर 1600 मेगावाट की अनपरा ई संयंत्र कहां पर स्थापित करेगा? तो 1600 मेगावाट की जो ई अनपरा संयंत्र है यह आपकी सोनभद्र के अंदर स्थापित की जाएगी। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने उत्तर प्रदेश में 10 दिवसीय उत्तराखंड महोत्सव का उद्घाटन किया है? तो उत्तराखंड महोत्सव जो है यह 10 दिवस के लिए मनाया गया था, अर्थात 10 दिवसीय उत्तराखंड महोत्सव का आयोजन पुष्कर सिंह धामी के द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहां पर दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन जो है वो अमेठी के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीखने नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसने आईआईएम इंदौर के साथ समझौता कर लिया है? तो हाल ही में सीखने और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में आईआईएम इंदौर के साथ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय ने समझौता कर लिया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अयोध्या समेत सात नए हवाई अड्डों की सुरक्षा कौन सुनिश्चित करेगा? तो अयोध्या के साथ सात नए हवाई अड्डों की सुरक्षा जो है वो उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल के हाथ में सौंप दी गई है, अर्थात इसे आप शॉर्ट फॉर्म में यूपीएसएसएफ अर्थात उत्तर प्रदेश स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। सीएम योगी आदित्यनाथ ने सीएम ग्रिड योजना को लागू करने के लिए किसकी स्थापना की है? तो मुख्यमंत्री ग्रिड योजना को लागू करने के लिए हाल ही में यूआरआईडीए की स्थापना कर दी है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब सबसे पहले तो आपको बता दूं सीएम ग्रिड योजना क्या है। सीएम ग्रिड की अगर आपको फुल फॉर्म बताऊं तो मुख्यमंत्री ग्रीन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इसकी पूरी फुल फॉर्म हो जाती है। और इस योजना को लागू करने के लिए जो यूरिडा की स्थापना की गई है इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए। इसकी फुल फॉर्म है urban road infrastructure development agency. Next question पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में कहां पर देश की सबसे बड़ी कन्या पूजा का आयोजन किया गया है? तो देश की जो सबसे बड़ी कन्या पूजा का आयोजन हुआ है वह उत्तर प्रदेश के गोंडा नामक जनपद में किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में देश का सबसे बड़ा कन्या भोज कार्यक्रम आयोजित किया गया है। जिला प्रशासन की ओर से आयोजित इस कार्यक्रम में ग्यारह हजार आठ सौ अठासी कन्याओं को एक साथ पूजन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। Next question, CM Yogi Uttar Pradesh में कहां पर पहला मिशन शक्ति कैफे खोलेंगे? तो उत्तर प्रदेश का जो पहला मिशन शक्ति कैफे है वह भी गोंडा के अंदर ही खुलने वाला है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यह उत्तर प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे होने वाला है। इस कैफे को मिशन शक्ति के चौथे चरण के तहत खोला गया है। इस कैफे का उद्घाटन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा किया जा चुका है। स्वयं सहायता समूह के सदस्यों द्वारा संचालित कैफे का लक्ष्य न केवल इन महिलाओं को सशक्त बनाना है बल्कि छात्रों को पौष्टिक भोजन भी प्रदान करना है। तो इतना फैक्ट आपको मिशन शक्ति कैफे से ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निपुण असेसमेंट टेस्ट में उत्तर प्रदेश के कितने छात्रों को ए प्लस प्लस मिला है? तो निपुण असेसमेंट टेस्ट के अंदर उत्तर प्रदेश के इकतीस लाख विद्यार्थियों को ए प्लस प्लस ग्रेड मिला है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश में कहां पर पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय का निर्माण शुरू हुआ है? तो उत्तर प्रदेश के अंदर गोरखपुर जनपद में पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय का निर्माण शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री मोदी ने कहां पर भारत की पहली क्षेत्रीय रेल रैपिडेक्स का उद्घाटन किया है? तो भारत की जो पहली क्षेत्रीय रेल है जिसका नाम है रैपिडेक्स, इसका उद्घाटन उत्तर प्रदेश राज्य के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश के साहिबाबाद से किया गया है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी तमिल संगमम 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? इसका उद्घाटन जो है वो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और काशी तमिल संगमम 2023 जो है वह यहाँ पर दूसरा संस्करण आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर जिसका नाम है स्वर्वेद महामंदिर, इसका उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो सबसे पहली बात तो यहाँ पर यह हो जाती है कि दुनिया का जो सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर है उसका नाम क्या है? उसका नाम हो जाता है आपका स्वर्वेद महामंदिर। और इस स्वर्वेद महामंदिर अर्थात दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। और यह उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? यह उद्घाटन आपका उत्तर प्रदेश के वाराणसी जनपद में कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहाँ से आपके तीन क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं कि उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। किस जनपद में किया गया? वाराणसी जनपद में। दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का नाम क्या है? स्वर्वेद महामंदिर। तो तीनों ही क्वेश्चन आपको क्लियर होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में एविएशन मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के नोएडा में एविएशन मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यूपी एविएशन इंडस्ट्री का हब बनेगा। जेवर में बन रहे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड के पास 1000 एकड़ भूमि पर इसी माह यह योजना लाने की तैयारी की जा रही है। तो इतना फैक्ट आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल का निर्माण शुरू हुआ है? तो इस राइफल का निर्माण जो है वह उत्तर प्रदेश की कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले में स्थित कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में भारत और रूस के संयुक्त प्रयास से बनी असॉल्ट राइफल कलाशिकोव ए के दो सौ तीन का उत्पादन शुरू हो चुका है। इसकी डिलीवरी जल्द ही इंडियन आर्मी को सौंपी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो कहां पर आयोजित किया गया है? तो विश्व का सबसे बड़ा जो अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन है और एक्सपो है यह आपका काशी के अंदर आयोजित किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Next question, basic animal husbandry report 2023 के अनुसार भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य भी उत्तर प्रदेश ही बन चुका है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2023 में अंतर्देशीय मत्स्य पालन में सर्वश्रेष्ठ राज्य का प्रथम पुरस्कार किस राज्य को मिला है? तो इसका प्रथम पुरस्कार जो है वो भी उत्तर प्रदेश राज्य को ही मिल चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय कहाँ पर खुलेगा? तो दुनिया का पहला जल विश्वविद्यालय बुंदेलखंड के अंदर खुलने वाला है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और बुंदेलखंड के किस जनपद में खुलेगा? बुंदेलखंड के हमीरपुर नामक जिले में यह खुलने वाला है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बैजनाथ अग्रवाल का निधन हो चुका है, वे कौन थे? तो बैजनाथ अग्रवाल जो हैं ये गीता प्रेस गोरखपुर के ट्रस्टी थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा भारतीय विश्वविद्यालय अपना खुद का क्यूबसैट सैटेलाइट लॉन्च करेगा? तो अपना खुद का क्यूबसैट सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए ए अर्थात अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के द्वारा घोषणा कर दी गई है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगवान गौतम बुद्ध की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा कहां पर स्थापित की जाएगी? तो यह प्रतिमा जो है वह उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी नामक स्थान पर स्थापित की जाएगी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित कर दिया है? तो गंगा डॉल्फिन को उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा राजकीय जलीय जीव घोषित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अर्थात यदि आपसे क्वेश्चन पूछता है कि उत्तर प्रदेश की राजकीय जलीय जीव कौन सी है, तो आपका आंसर हो जाएगा गंगा डॉल्फिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा योगी आदित्यनाथ। अर्थात तेरहवां भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 जो है वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को दिया जा चुका है। और इन्हें यह पुरस्कार क्यों दिया गया? इन्हें यह पुरस्कार उत्तर प्रदेश को भयमुक्त बनाने के लिए दिया गया है। इनके अलावा बॉलीवुड अभिनेता प्रेम चोपड़ा, पार्श्व गायक और राज्यपाल यादव को यह अवार्ड प्रदान किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर कौन सा बनेगा? तो उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर बनने वाला है अयोध्या। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। दोस्तों आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों से अयोध्या में विनिर्माण इकाइयों की काफ़ी तेजी से स्थापना हो रही है तथा अयोध्या को अब हाईटेक सिटी बनाने के लिए काम किया जा रहा है। तो अयोध्या इस कारण से भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जनपद हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अयोध्या को प्रदेश का पहला सौर शहर बनाने का जिम्मा राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम, जिसे आप एनटीपीसी के नाम से जानते हैं, इसको सौंप दिया गया है। तो इसलिए आपको एनटीपीसी का भी नाम यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो इसका आयोजन जो है वह लखनऊ के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के अमरोहा ढोलक, महोबा गोरा पत्थर हस्तशिल्प, मैनपुरी तारकशी को जीआई टैग दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है उत्तर प्रदेश। अर्थात उत्तर प्रदेश के अमरोहा के ढोलक को जीआई टैग दिया गया, महोबा के गोरा पत्थर हस्तशिल्प को जीआई टैग दिया गया और मैनपुरी के तारकशी को भी जीआई टैग दिया गया है। इनसे अन्य संभल के होम क्राफ्ट को जीआई टैग मिला, बागपत के होम फर्निशिंग को जीआई टैग मिला, बाराबंकी के हैंडलूम प्रोडक्ट को जीआई टैग मिला और कालपी के हैंड पेपर को जीआई टैग दिया गया है। तो इतने जीआई टैग आपको अपने एग्जाम के लिए ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बांग्लादेश में आयोजित बंगबंधु मैराथन में अनिल कुमार सिंह उपविजेता रहे, इनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो बांग्लादेश में हाल ही में आयोजित हुई बंगबंधु मैराथन में अनिल कुमार सिंह जो उपविजेता रहे हैं, इनका संबंध उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जनपद से हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उत्तर प्रदेश की किस फसल को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो उत्तर प्रदेश की लाल ज्वार फसल को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Nova India food expo 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो इसका आयोजन जो है वह लखनऊ के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो इसका आयोजन जो है वह गाजियाबाद के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कचरा मुक्त शहरों के स्टार रेटिंग प्रोटोकॉल के तहत किस शहर को 5 स्टार शहर के रूप में प्रमाणित कर दिया गया है? तो 5 स्टार शहर के रूप में नोएडा शहर को प्रमाणित कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर कौन सा बनेगा? तो मैंने आपको इसका आंसर अभी बताया था। उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर जो है वह अयोध्या को बनाया जाएगा तथा इसकी जिम्मेदारी एनटीपीसी को सौंप दी गई है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 20वां राष्ट्रीय पुस्तक मेला 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो इसका आयोजन लखनऊ के अंदर कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की राज्य मछली का क्या नाम है? तो राज्य मछली अर्थात उत्तर प्रदेश की जो नई स्टारफिश बनी है उसका नाम है चितला। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यह क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश की राजकीय मछली का क्या नाम है, तो आपका आंसर हो जाएगा चितला। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। इसी के साथ आज की इस क्लास को समाप्त करते हैं। आपको क्लास कैसी लगी है आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है तथा क्लास में अन्य कुछ और सुधार की जरूरत हो तो आप लोग वो भी चीज़ कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और इसके बाद आपको बताना है कि आज हमने जो नया तरीका पढ़ने का अपनाया है कि क्लास में ही आपको क्वेश्चन याद करा दिए जाएं, पहले कुछ क्वेश्चन आपको मॉक के रूप में कराए जाएं, उसके बाद उन्हीं क्वेश्चंस का एकदम क्विक रिवीजन मॉक टेस्ट के रूप में ही आपको वहीं पर क्लियर करा दिया जाए। तो यह तरीका आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। क्या हम इसी तरीके को आगे बढ़ाएं या फिर पहले जिस तरह से वीडियोस आ रही थी उसी तरह से कंटिन्यू करें। आप लोग मुझे अपने सुझाव एक एक बच्चा बताएं ताकि आपकी क्लासेस को और बेहतर बनाने में मुझे मदद मिल सके। ठीक है ना दोस्त, तो अब मिलेंगे नेक्स्ट किसी वीडियो में। अगर आपको ये क्लास पसंद आई हो तो आप इस क्लास को लाइक अवश्य करें तथा अपने अन्य दोस्तों तक भी शेयर जरूर करें। और इसी तरह की मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर्स की वीडियो पाने के लिए आप rankers GK यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।